असलाम लेकुम प्री नाइंध क्लास कैसे हैं जब ठीक है बच्छों यहाब करके मिस्ट्री का फोर्थ लेक्चर है ठीक है जिसमें हम लोगों ने स्टार्ट किया हो था सौल्ट वाला टॉपिक प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था यूजिज ऑफ सौल्ट इन इंडस्ट्रीज और प्लस पी एच स्केल डिसकस किया था ठीक है पी एच स्केल क्या था कि जिसे हम किसी भी स्लूशन की एसीडिक और बेसिक स्ट्रेंथ को चेक करते हैं ठीक है हम लोगों ने देखा था कि 7 जू यू वाईल्यो है वह क्या शो करी थी हम लोगों ने पी एच वैल्यों फाईल्यों करने हैं इन एकव给我 मेडियम काशल्यों ने जैदा होगी तो फोस लूचन है स्टीक होगा या बसिक होगा The concentration of hydrogen ion and hydroxide ion in pure water are equal Pure water जो हम पानी पी रहे हैं उनमें कहा रहे हैं कि H positive ion और OH negative ion हमेशा equal होते हैं मतलब जितने H positive ion होंगे उतने ही OH negative ions भी होंगे Hydrogen ion concentration increases when acid are dissolved in water अब जब भी पानी में हम किसी acid को dissolve करते हैं Acid क्या होता है जिनमें H positive ion concentration ज्यादा होती है जब हम acid को पानी में dissolve करते हैं तो पानी में H positive ion ज्यादा होना शुरू हो जाते हैं जब भी हम किसी acid को पानी में dissolve करते हैं तो H positive ion ज्यादा होना शुरू हो जाते हैं एज पॉजिटिव आइन ज्यादा होंगे तो इसका मत्ताब है कि वो solution क्या होगा? Acidic solution होगा. Alkylis on dissolving in water decreases the concentration of hydrogen ion. पहली condition हमने देखी थी कि हमने पानी में क्या हल किया है? Acid. Acid dissolve करने से क्या चीज़ ज्यादा होगी थी? H positive. अब हमने दूसी condition में क्या dissolve करना है? Alkylis, मतलब basis dissolve करनी है. Alkylis on dissolving in water decreases the concentration of hydrogen ion in water as compared to hydroxide ion. कहने हैं, जब हम base को पानी में हल करते हैं, तो H positive ion कम होना शुरू हो जाते हैं और OH negative ion ज्यादा होना शुरू हो जाते हैं. हम लोगोंने क्या discuss कि अभी दो situations थी? कि अगर हम acid dissolve करें हैं, तो H positive ion ज्यादा होंगे. अगर हम base dissolve करें, alkylis dissolve करें हैं पानी में, तो OH negative ion ज्यादा होंगे. The greater the concentration of hydrogen ion in a solution, the stronger the acid it is. अब किसी भी solution में अगर H positive ion ज्यादा होते हैं, तो उसका मतलब है कि वो acid क्या है? Strong है. ठीक है? Acid क्या चीज़ है, जिसमें H positive ion की concentration देखते हैं. अगर H positive ion ज्यादा हैं, तो वो acid क्या होगा? Strong होगा. The lesser the concentration of hydrogen ion as compared to hydroxide in a solution, the stronger alkaline it is. अगर H positive ion ज्यादा हैं, तो वो चीज़ acidic है, ज्यादा strong acid है. और अगर OH negative ion ज्यादा हैं, तो वो चीज़ basic है, alkaline है. ठीक है? इन lines में बताया है कि जो scale हम use करते हैं, acidic strength को find out करने के लिए और basic strength को. कि हम क्या चेक करें कि H positive ion ज्यादा है या OH negative ion ज्यादा है? अगर हम ये दोनों चीज़ें चेक करने के लिए को scale यूज़ कर रहे हैं, तो उसे क्या कहते हैं? पियर्ट स्केल. ये स्केल हम लोगों ने previous lecture में discuss कर लिया था. हमें पता है कि 7 number जो है, वो क्या है? neutral है. neutral का मतलब है कि जितने इसमें H positive ion होंगे, उतने ही इसमें OH negative ion होंगे. जितने hydrogen ions होंगे, उतने ही hydroxide ions होंगे. ठीक है? और ये number क्या आएगा? 7. 7 number क्या होता है? neutral. neutral किसे कहते हैं कि जितने H positive हों, उतने ही OH negative हों. नेक्स्ट हम लोगों ने डिसकस किया था कि 7 से less numbers जो होंगे, वो क्या होंगे? pH value को शोग करेंगे, hydrogen ion की concentration को शोग करेंगे. means कि ACD condition को शोग करेंगे. 7 से greater जो number होंगे, वो किसको शोग करेंगे? alkaline solution को, यानि कि basic city को शोग करेंगे. 7 से greater number OH value को शोग करेंगे, वो 7 से less number H positive ion को शोग करेंगे. ठीक है? यह सारा हम क्या पढ़ें? pH scale. pH scale में हम लोगों ने क्या देखा था कि हम scale ऐसा, जो क्यों यूज करेंगे हैं ताकि हमें पता चलें कि solution ACD का है, या फिर basic है. फिर हम लोगों ने range देखी, range के आती कि 7 number हमेशन neutral होगा, 7 से less number होँगे तो वो क्या होँगे, acid, 7 से greater number होँगे, तो वो क्या होँगे, base, alkalize होँगी, ठीक है, और different colors यह शोग करते हैं, ठीक है, colors हम match करके देख लेते हैं कि, वो solution ACD का या फिर basic है.